Dear student, we have to discuss early childhood education for sustainable development in Chile. हम चिली के हवाले से जब बात कर रहे हैं तो हमने पहले गुफ्तगू की है फंड्स एलोकेशन की, और आपने देखा कि चिली गवर्नमेंट ने अप्रोप्रिएट फंड्स जो है वो एलोकेट कर दिए। फिर सेकंड नंबर पे ज़ीरो से टू इयर्स तक भी उन्होंने गवर्नमेंट ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली और वो भी उस फंड्स का हिस्सा बन गए कि वहाँ पर जो उनको केयर करनी है वो भी उसका पार्ट थे। तीन से पाँच साल के बच्चे जो थे उनको भी फोकस किया गया। तो अगर हम देखें तो ओवरऑल जो है ज़ीरो से फाइव इयर्स तक उन्होंने फोकस किया, जिसके अंदर दो लेवल बने, ज़ीरो से टू इयर्स का दो लेवल, एक लेवल बन गया, थ्री से फाइव लेवल्स का दूसरा लेवल बन गया। अब हम टीचर्स ट्रेनिंग की बात करते हैं तो टीचर्स बीएस एजुकेशन प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया गया। अब हम बात करते हैं टीचर्स की सैलरी के बारे में। अगर हम उसे दुनिया के दूसरे ममालिक के साथ कंपेयर करें तो टीचर्स की सैलरीज बहुत लो हैं, पार्टिकुलरली उनके वर्कलोड के लिहाज से। यानी हमेशा याद रखें कि वर्कलोड के अकॉर्डिंग सैलरीज का तयन किया जाता है। अब सैलरीज जहाँ पे जो दी जा रही हैं ECE को, उसका जो वर्कलोड है उसके मुकाबले में जब उसको कंपेयर किया जाता है तो वो लो है। उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं? उसके कॉन्सिक्वेंसेस ये होते हैं कि उस प्रोफेशन के अंदर, पहले हम जनरल बात करते हैं फिर टीचिंग की बात कर लेंगे, किसी भी प्रोफेशन जिसके अंदर आपकी सैलरी लो होगी उसमें के अंदर अट्रैक्शन कम होगी और लोग उस प्रोफेशन में आना पसंद नहीं करेंगे। अब हम टीचिंग के हवाले से बात कर लेते हैं। टीचिंग प्रोफेशन के अंदर जब चिली के अंदर लो सैलरी की वजह से टीचिंग प्रोफेशन इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, और ख़ास तौर पे जब हम प्री प्राइमरी की बात करते हैं तो प्री प्राइमरी की अट्रैक्शन और कम हो जाती है। इसका डायरेक्ट ताल्लुक किसके साथ आएगा? क्वालिटी के साथ आएगा। देखें, अगर आपको क्वालिटी टीचर अवेलेबल नहीं होंगे तो आप क्वालिटी एजुकेशन नहीं दे सकते। क्वालिटी एजुकेशन देने के लिए जब क्वालिटी टीचर लेके आएंगे तो आप उनको हैंडसम सैलरी देनी पड़ेगी। अगर आप उनको हैंडसम सैलरी प्रोवाइड नहीं कर सकते तो अट्रैक्शन पैदा नहीं होगी।
चिली के अंदर अगरचे एक मॉनिटरिंग सिस्टम भी बनाया गया क्वालिटी को कंट्रोल करने के लिए, और उन्होंने बाकायदा तौर पर एक करिकुलम का डॉक्यूमेंट डेवलप किया ज़ीरो से सिक्स ईयर तक। दो फेज़ उसके बनाए गए, फेज़ वन जो ज़ीरो से टू इयर्स का था और फेज़ टू जो थ्री से फाइव इयर्स का था। और ज़ीरो से टू वाला जो है वो जो अर्ली केयर वाला था उसको भी मॉनिटर किया गया कि उनकी केयरिंग के क्या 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 चीज़ें हमने देखनी है, उसके अंदर बच्चे की हेल्थ को कैसे देखना है, वैक्सीनेशन को क्या देखना है। बहरहाल वो एक कॉम्प्रिहेंसिव सा डॉक्यूमेंट्स है। यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट्स की डिटेल में तो नहीं जाना चाह रहे और ना जाएंगे, लेकिन आपको एक आइडिया दे देंगे कि ज़ीरो से टू इयर्स तक जो उन्होंने एक सिस्टम डेवलप किया उसके ऊपर भी उन्होंने फोकस किया, उसको मॉनिटर भी किया, उसकी क्वालिटी को भी कंट्रोल करने की कोशिश की। और जो हमारा सेकंड करिकुलम था जो तीन से पाँच साल का था, जहाँ पे कोर्स आउटलाइन डिफाइन, कंटेंट कौन सा उनको पढ़ाया जाना है उसका फैसला किया गया, उसके अंदर कौन कौन सी कॉम्पिटेंसीज डेवलप करनी है बच्चों के अंदर वो डिसाइडेड, कौन सी स्किल्स देनी है उनका डिसीजन किया गया, कौन सा बिहेवियर डेवलपमेंटल प्रोसेस जो है हमने स्टार्ट करना है, बिहेवियर को किस डायरेक्शन में लेके जाना है जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ जाए, उसको भी डिसाइड किया गया। डिसाइड करने के बाद जब ये कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट बना तो अब इस कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट की इम्प्लीमेंटेशन जब हुई तो उसकी क्वालिटी को कंट्रोल करने के लिए उसको मॉनिटर भी किया गया और मॉनिटरिंग करने का एक प्रोसेस रखा गया जिसमें ये देखा गया कि क्या उसकी जो आउटकम है वो अप्रोप्रिएट हैं या नहीं है, हमने जो गोल्स बनाए हैं क्या हम अपने गोल्स को अचीव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, और अगर हम कर रहे हैं तो हमारे गोल्स कितने अचीव हो रहे हैं। तो उसके अंदर जब इम्प्लीमेंटेशन के फेज़ में जाते हैं तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो इतनी ज़्यादा अप्रोप्रिएट नहीं है। यानी डॉक्यूमेंटेशन की बात करते हैं तो डॉक्यूमेंट बहुत अच्छा तैयार हुआ, जब हम इम्प्लीमेंटेशन की बात करते हैं तो इम्प्लीमेंटेशन उतनी अप्रोप्रिएट हमें नज़र नहीं आती।
अगर हम जनरली उसकी काज को देखें तो जैसे हम बात कर चुके हुए हैं, उसकी बेसिक रीज़न ये है कि लो पे जॉब होने की वजह से लोगों की अट्रैक्शन नहीं है, और जब लोगों की अट्रैक्शन नहीं है तो वो लोग जिनको अदर प्रोफेशन के अंदर उनकी एडजस्टमेंट नहीं होगी तो वो इसको एक्सेप्ट करेंगे।